डियर स्टूडेंट्स, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। बच्चों, ये Class 3 का हिंदी बुक है, चैप्टर 22, और इस चैप्टर का नाम है झलकारी। तो झलकारी बाई एक वीरांगना थी, हमारे देश की बहुत ही वीर महिला थी। और झांसी की रानी लक्ष्मीबाई जिस समय अपने झांसी में राज करती थी, उसी समय की यह एक घटना है। झलकारी बाई जो है बहुत ही वीर महिला थी, उससे संबंधित ये स्टोरी दिया हुआ है। और लक्ष्मीबाई की वो काफ़ी मदद करती है, तो उसी तरह का ये स्टोरी है। चलिए इसको पढ़ते हैं और इसके बारे में अधिक जानकारी प्राप्त करते हैं। झलकारी की जानकारी, झलकारी बाई की जानकारी जो है आपको इंटरनेट पे भी मिल जाएगा। इसकी कई सारी कहानियाँ हैं, तो आइए इसको पढ़ते हैं और इसके बारे में जानते हैं। झांसी की झलकारी का नाम इतिहास में अमर है। तो झलकारी बाई का नाम जो है हिस्ट्री में अमर है। इसे कई बार हिस्ट्री में यह दिया नहीं रहता है, मतलब कई सारे हिस्ट्री में हम लोग पढ़ते हैं जहाँ पे हमें नहीं मिलता है, लेकिन ऐसे विशेष रूप से खोजने से हमें मिल जाएगा। वह झांसी की वीर पुत्री थी। उसका जन्म झांसी के पास के एक गांव में हुआ था। पिता सिद्धू कोली कपड़े बुनने का काम करता था, मतलब बुनकर था वह। बचपन में ही उसकी माँ का स्वर्गवास हो गया। पिता सिद्धू ने झलकारी को माँ और बाप दोनों का प्यार दिया। वह पिता की बड़ी प्यारी थी। बड़ी होने पर वह घर का काम करने लगी। किशोरी झलकारी बड़ी परिश्रमी थी, बहुत मेहनती थी। तो उसकी माताजी जो थी वो बहुत पहले ही, मतलब वो जब बहुत छोटी थी उसी समय उनका देहांत हो गया था। और उनके पिता जिसका नाम था सिद्धू कोली, वह एक बुनकर था, कपड़ा बुनकर। और तो उसकी माँ की मृत्यु हो जाती है तो माँ बाप की तरह दोनों की तरह जो उसका पिता ही उसका पालन पोषण करता है। और झलकारी जो है काफ़ी परिश्रमी, काफ़ी मेहनती लड़की रहती है। वो बड़ी हो जाती है, घर के कामों को करने लगती है। एक दिन झलकारी अपनी सहेलियों के साथ पास के जंगल में गई। जलावन की लकड़ी लाने के लिए जाना पड़ा। परिश्रम से लकड़ी को बटोरा, पर वह लौटते समय सहेलियों से बिछुड़ गई। तो गांव में जब मैं छोटा रहता था तो इस तरह से कई सारे जो बड़ी लड़कियां हुआ करती थी उन लोग जंगल जाती थी लकड़ियां लाने के लिए। तो वो सारा चीज़ तो मैं खुद ही देख चुका हूँ। तो इस तरह की घटनाएं होती है। और कई बार जो है ऐसे तो लड़कियां बिछड़ती नहीं हैं, लेकिन इस तरह की घटना हो भी जाता है कि कोई बिछुड़ जाता है। और उसी तरह से झलकारी बाई जो है वह अपनी सहेलियों से बिछुड़ गई। वह नहीं घबराई, उसे किसी तरह का डर नहीं था, वह नहीं डरी। सिर पर गठर रखकर लोकगीत गाती हुई गांव गांव आने लगी। जैसे कि सभी लोग होते हैं वो चलना शुरू करते हैं। आते आते संध्या हो चुकी थी, संध्या हो चुकी थी, अंधेरा बढ़ रहा था। रास्ते में एक नरभक्षी बाघ घात लगाए बैठा था।
और इस तरह से वो बाघ जो है वो सोच रहा था कि कोई मिल जाए, वो रास्ते में बैठा हुआ था। झलकारी को देखते ही वह दहाड़ा, तो उसे तो लगा कि चलो आज का तो भोजन मिल गया, इसीलिए वो खुश हो गया, दहाड़ने लगा। उसका चेहरा पीला नहीं पड़ा, मतलब वो घबराई नहीं। बाघ झपट पड़ा, तो बाघ को तो मिल ही गया था, इसीलिए उसने बिना देर किए उस पर झपट पड़ा। वह सिर पर पांव रख कर नहीं भागी, मतलब वो बिल्कुल भी डरी नहीं। कोई दूसरा आदमी होता तो वहाँ से तुरंत ही भागने का प्रयास करता, लेकिन शेर के सामने से भागना संभव नहीं है। या तो आपको उससे लड़ना पड़ेगा या फिर शेर आपको मार देगा, दो ही रास्ता है। उसने लकड़ी के गट्ठर को एक तरफ फेंका। वह अपनी कुल्हाड़ी लेकर बाघ पर टूट पड़ी। बाघ तो घबरा गया, वह उससे भिड़ गई और कुल्हाड़ी से उस पर हमला कर दी। वह दहाड़ता रहा, छटपटाता रहा। झलकारी ने अपनी कुल्हाड़ी के प्रहार से उसके, मतलब कुल्हाड़ी तो मजबूती से वो पकड़ ली थी, और पहले कुल्हाड़ी जो है काफ़ी बड़ा और मजबूत हुआ करता था। कहने का मतलब है कि आज से बहुत पुरानी बात है। पुराने समय में जो है मनुष्य भी अत्यधिक बलशाली हुआ करते थे। आज के समय में ये खाद उर्वरक जो यूरिया डालकर जो भोजन खाते हैं, जिसकी वजह से मनुष्य का शरीर भी कमज़ोर हो गया। उस समय किसी का भी शरीर बहुत ज़्यादा हट्ठा कट्ठा हुआ करता था। तो ऐसी बात है कि मनुष्य हट्ठा कट्ठा होता था तो मतलब जानवर भी उतना ही हट्ठा कट्ठा होते थे। लेकिन फिर भी अगर आपके पास हौसला है, हिम्मत है, लड़ने की आप ताकत रखते हैं, तो आप उसको मार सकते हैं। झलकारी बाघ पे लगातार हमला कर रही थी, दांत खट्टे कर दिए, मतलब बाघ को जो है हरा दिया। बाघ भागने लगा, बाघ भागने लगा कि उसे पता चल गया कि अब इससे लड़ना संभव नहीं है, क्योंकि इसके पास तो हथियार है। उसने उसका काम तमाम कर दिया और खून से लथपथ होकर घर पहुंची। काम तमाम कर दिया मतलब बाघ को मार दिया, समाप्त कर दिया उसको। और बाघ का ही खून जो है उसके शरीर में लगा था, इसके अलावा उसका भी खून निकला होगा, फाइटिंग के दौरान जो है ज़रूर उसको भी चोट लगा होगा। झलकारी ने आप बीती सुनाई, मतलब उसके साथ क्या हुआ वो सारा चीज़ सुनाई। सिद्धू अपनी बिटिया की वीर गाथा सुनकर चकित रह गया। ये तो बहुत ही असंभव सी लगने वाली बात है। ये बहुत ही आश्चर्य की बात है कि एक साधारण सी लड़की कुल्हाड़ी से बाघ को मार दे। निश्चित रूप से सभी चकित हो सकते हैं। उसके पिता बहुत चकित हुए और अपनी बेटी की वीर गाथा पूरे गांव में सुनाने लगा और फिर वह गदगद हो उठा, काफ़ी खुश हो गया कि इतनी वीर उसकी बेटी है। झलकारी की वीरता की कहानी चारों तरफ फैल गई। झांसी की रानी लक्ष्मीबाई की सेना में भी उसकी वीर गाथा पहुंच गई। सेना में पूरन कोली नामक एक सेनानी था, उसने तो झलकारी से विवाह का विचार कर लिया। सिद्धू के पास विवाह की बात आई, उसने सहर्ष विवाह का वचन दे दिया। महारानी के एक सेनापति से बेटी का विवाह हुआ। झलकारी अपने पति पूरन के घर आ गई। घर में मंगल गीत गूंजने लगा। तो उसकी वीरता से उसकी ज़िंदगी में कितना बदलाव आ गया। और ये खबर जो है उसकी वीरता की कहानी झांसी की रानी के जितने भी सैनिक थे वहाँ तक पहुँच गया, यहाँ तक कि झांसी की रानी तक भी पहुँच जाता है। और उसका एक सेनापति जो है वो उससे विवाह करने के लिए वह फैसला कर लेता है और उससे विवाह कर लेता है। उसका नाम पूरन रहता है।
कुछ ही दिनों बाद हल्दी कुमकुम का पर्व आया। वह पर्व पर राजभवन में राजकर्मचारियों की पत्नियां बुलाई जाती हैं। हल्दी कुमकुम का कोई ऐसा पर्व, इस तरह का रीति रिवाज होगा जिसमें जितने भी सैनिक होते हैं उनकी पत्नियों को बुलाया जाता है। महारानी लक्ष्मीबाई सबके साथ पर्व मनाती थी। झलकारी भी राजभवन आई। वह घूंघट में थी। नवविवाहिता होने के कारण घूंघट में थी। जब लड़कियों की नई नई शादी होती है तो ज़्यादातर वो घूंघटे में ही रहती है। उसी तरह से जब उसको बुलाया गया तो वह घूंघट में थी। महारानी लक्ष्मीबाई ने कहा कि यहाँ कोई पुरुष नहीं है, यहाँ पर्दे की ज़रूरत नहीं। झलकारी ने घूंघट उठाया। सबने देखा कि झलकारी का मुख रानी से एकदम मिलता जुलता है। सबको अचरज हुआ। लक्ष्मीबाई ने झलकारी को अपनी सहेली बना लिया। तो जब वह घूंघटे को हटाती है तो बिल्कुल रानी लक्ष्मीबाई की तरह ही उसका फेस रहता है और काफ़ी मिलता जुलता है। सभी को देखकर यह बड़ा ही आश्चर्य होता है। इसीलिए जो है महारानी उसको जानती थी कि ये एक बहुत ही वीर स्त्री है, इसलिए उसको अपनी सहेली बना लेती है। प्लस जो उसका चेहरा मिलता है इसके वजह से भी। सन अठारह सौ सत्तावन की क्रांति हुई, अंग्रेजों के खिलाफ युद्ध हु-, शुरू हुआ। महारानी लक्ष्मीबाई ने आज़ादी की घोषणा कर दी। अठारह सौ सत्तावन में हमारे देश में स्वतंत्रता की सबसे पहली लड़ाई लड़ी गई थी और जितने भी सैनिक मतलब क्रांतिकारी थे उन लोग, उन लोगों का ये टारगेट था कि देश को आज़ाद उस समय करा लिया जाए, लेकिन यह संभव नहीं हो सका। उस दरमियान जो है झांसी की रानी अंग्रेज़ों से लड़ती है और अपने झांसी अपना जो राज्य होता है उसको वह स्वतंत्र घोषित कर देती है। किसी भी स्थिति में अंग्रेज़ों से वो फाइट करेगी, लेकिन अंग्रेज़ों के गुलाम नहीं रहेगी। अंग्रेजी सेना ने आक्रमण कर दिया। अंग्रेज भी चुप बैठने वाले तो थे नहीं। युद्ध आरंभ हुआ। कई दिनों तक अंग्रेज मुंह की, मुंह की खाना मतलब होता है कि हार जाना, तो मुंह की खाते रहे, मतलब अंग्रेज लोग कई दिनों तक हारते रहे। काफ़ी उसे जो है लक्ष्मीबाई काफ़ी भारी पड़ रही थी। पर अंग्रेज़ों की कूटनीति और भारतीयों के देशद्रोह के कारण अंग्रेजी सेना दक्षिणी द्वार से झांसी में घुस गई। तो उस समय भारत के कुछ ऐसे लोग थे जो अंग्रेज़ों के साथ दिया करते थे, जिसके वजह से हमारा देश कमज़ोर पड़ जाया करता था। और ऐसा ही कुछ हुआ। भारतीयों के देशद्रोह मतलब अपने ही कुछ देश के ऐसे लोग थे, देशद्रोह थे, जिन्होंने अंग्रेजी सेना को मदद किया और वह झांसी में घुस आई। नगर में उपद्रव शुरू हुआ। प्रजा की दुर्गति देख लक्ष्मीबाई ने आत्मसमर्पण के बदले मर मिटने का निश्चय किया। हालांकि लोगों के, जब अंग्रेज लोग आ जाते थे तो लोगों के साथ काफ़ी अत्याचार करने लगते थे, किसी को भी जैसे तैसे मारते थे, कुछ भी मतलब जो सोच से भी परे है उस तरह की घटनाएं घटने लगती थी। सभी सेना नायकों ने कहा कि देश के लिए उन्हें दूर जाकर नई शक्ति से संगठन करना है, यहाँ से उन्हें निकलना, निकल जाना है। पर प्रश्न है कि किस पर भार सौंपा जाए जिससे अंग्रेजों को संदेह ना हो। अब यहाँ पे उन क्रांतिकारियों को, झांसी की रानी हो गया और भी कई सारे उस समय लोग थे, तांतिया टोपे हो गया, पेशवा हो गया, इस तरह से और भी बहुत सारे लोग थे।
तो उन लोगों का टारगेट ये था कि अब यहाँ से हम लोग निकल पाएँ तो एक रणनीति तैयार करें और लड़ाई शुरू करें, लेकिन कैसे निकला जाए, अंग्रेज़ों को कैसे धोखा दिया जाए जिससे अंग्रेज़ों को ज़रा भी शक ना हो। तो अचानक से उनके दिमाग में आ जाता है झलकारी। झलकारी ने इस भार को स्वीकार किया। झलकारी को तो पता था, उसका चेहरा मिलता था उससे, रानी लक्ष्मीबाई से। झलकारी का चेहरा महारानी से मिलता था, इसलिए अंग्रेज़ों को शक नहीं होगा। मतलब उन लोगों ने इस तरह की एक रणनीति बनाई। वो लड़ाई जारी रखेगी, वे झांसी से बाहर चली जाए। तो इस तरह से जो है रानी लक्ष्मीबाई वहाँ से बाहर निकल सकती है। रानी ने किले का भार लक्ष्मी, झलकारी को सौंप दिया। तो उसे पता था, इसीलिए उसको जिम्मेदारी दे दिया। झलकारी ने रानी लक्ष्मीबाई के रूप में युद्ध का शंख बजा दिया। घनघोर युद्ध होने लगा। झलकारी रानी बनकर वीरता से युद्ध करने लगी। लक्ष्मीबाई पुरुष वेश में किले के उत्तरी द्वार से निकल गई। उसे वहाँ से बाहर निकलना था रानी लक्ष्मीबाई को, तो वहाँ से वो निकल गई और अंग्रेज़ों को बिल्कुल भी शक नहीं हुआ। अंग्रेज़ों को लग रहा है कि रानी लक्ष्मीबाई ही युद्ध कर रही है, लेकिन वहाँ पे झलकारी थी। रणनीति से अंग्रेज़ों ने झलकारी को चारों ओर से घेर लिया। हालांकि ये युद्ध ज़्यादा लंबे चलने वाली थी नहीं और वो अंग्रेज़ों के द्वारा घिर जाती है। बड़ी मुश्किल से झलकारी कैद की गई, तो काफ़ी वीरता से वो लड़ती है। अंग्रेज़ बहुत खुश हुए। बाद में पता चला कि वह लक्ष्मीबाई नहीं, उनकी सहेली झलकारी है। फिरोज ने उसे आजन्म कारावास का कठोर दंड दे दिया। हालांकि झलकारी को पता था कि इस युद्ध के बाद उसका वो वीरगति को प्राप्त हो जाएगी। हालांकि वो पकड़ी जाती है और उसे आजीवन कारावास का कठोर दंड मिल जाता है। झलकारी मुस्कुराती रही। जेल की काल कोठरी में उसने देश के लिए प्राण दे दिए। तो वह जेल की काल कोठरी में ही वह शहीद हो जाती है। वह शहीद हो गई। महारानी लक्ष्मीबाई के साथ झलकारी का नाम अमर हो गया। तो हमेशा के लिए उसे याद किया जाएगा, वह अमर हो जाती है। और यहाँ पे यह चैप्टर समाप्त हो गया है। यहाँ पे देखते हैं, यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं इस चैप्टर में दिया हुआ है शब्दार्थ। ज़्यादा शब्दार्थ नहीं है और ज़्यादा ऐसा नहीं लगता है कि ज़्यादा ये हार्ड है, लेकिन फिर भी थ्री क्लास के बच्चे के लिए ये हार्ड है। आप इसको बार बार पढ़ना है। उसके बाद यहाँ पे वाइक बनाना है, पहाड़, वीरगाथा, लथपथ, राजभवन, कारावास, इससे वाइक बनाना है। इसके बाद जो है इसमें क्वेश्चन दिया हुआ है, शब्दों के अंतर समझें, इस तरह के पांच शब्द खोज कर लिखें। इस तरह का विवाह या विवाह, घर, गृह, अचरज, आश्चर्य, जन्म, जन्म, इस तरह से लिखा हुआ है। तो ये तत्सम तद्भव के रूप में है। उसके बाद यहाँ पे मुहावरे दिया हुआ है जो कि ऑलरेडी बना हुआ है, तो आपको इसको पढ़ना है। इस तरह का मैच करने के लिए मुहावरे एग्जाम में दे दिया जाता है।
अब यहाँ पे इस चैप्टर का मुख्य क्वेश्चंस दिया हुआ है, झलकारी कौन थी, और इस तरह से छः क्वेश्चन सात क्वेश्चन दिया हुआ है। यहाँ पे क्वेश्चन नंबर सिक्स में इन शब्दों का लिंग निर्णय करें, मतलब यहाँ पे कौन स्त्रीलिंग है या पुल्लिंग है, इस तरह का बतलाना है। तो आइए मैं आप लोगों को इसका क्वेश्चन आंसर कंप्लीट कर देता हूँ। यह है चैप्टर ट्वेंटी टू का क्वेश्चन आंसर। सबसे पहले क्वेश्चन नंबर टू में इन शब्दों से वाक्य बनाने के लिए कहा गया है। पहाड़, पहाड़ अचल है, वीरगाथा, लक्ष्मीबाई की वीरगाथा जगजाहिर है। लथपथ, झलकारी खून से लथपथ थी। राजभवन, राजभवन को दुल्हन की तरह सजाया गया। कारावास, उसे आजीवन कारावास का दंड मिला। क्वेश्चन नंबर फाइव में इस चैप्टर का मुख्य क्वेश्चन पूछा गया है। निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दें। झलकारी कौन थी? झलकारी झांसी की वीरपुत्री थी। बचपन में उसकी वीरता की कहानी कैसे फैली? बचपन में एक बाघ मारने के कारण उसकी वीरता की कहानी फैली। उसका विवाह पूरन से क्यों हुआ? उसकी वीरता के कारण उसका विवाह पूरन से हुआ। लक्ष्मीबाई ने झलकारी को सहेली क्यों बना लिया? झलकारी वीर स्त्री थी तथा उसका मुख रानी लक्ष्मीबाई से एकदम मिलता जुलता था, इसलिए रानी ने झलकारी को सहेली बना लिया। अंग्रेजों से युद्ध शुरू कब हुआ? अंग्रेजों से युद्ध सन अठारह सौ सत्तावन ईस्वी में शुरू हुआ। झलकारी ने युद्ध में क्या किया? झलकारी ने अपनी वीरता से युद्ध में अंग्रेजों को पानी पिला दिया। उसका नाम अमर क्यों हो गया? झलकारी स्वयं को देश के लिए बलिदान कर दी, इसलिए उसका नाम अमर हो गया। क्वेश्चन नंबर सिक्स, जहाँ पे शब्दों के लिंग निर्णय के लिए करने के लिए कहा गया है। वीरता, वीरता स्त्रीलिंग है, कहानी स्त्रीलिंग है, नगर पुल्लिंग है, ग्राम पुल्लिंग है। तो यहाँ पे यह चैप्टर पूरी तरह समाप्त हो गया है। अगर हमारा वीडियो आप लोग के लिए हेल्पफुल होता है तो आप हमारे वीडियो को लाइक कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और इसके बचे हुए चैप्टर को पढ़ने के लिए हम लोग नेक्स्ट वीडियो पे चलेंगे।